नवां पाठ, कक्षा, पृष्ठ संख्या सैंतालीस से इक्यावन तक।
शिक्षण बिंदु। क्ष, त्र, ज्ञ, श्र।
अब प्रस्तुत है पाठ कक्षा। क, क्ष पर आ की मात्राक्षा, कक्षा कक्षा। छ पर अ की मात्रा छा, त्र छात्र छात्र। व पर छोटी ई की मात्रा वि, ज्ञ पर आ की मात्रा ज्ञा, न, विज्ञान विज्ञान। श्र, म पर छोटी ई की मात्रा मि, क, श्र, मि, क, श्रमिक।
शिक्षण संकेत। श्यामपट्ट पर कक्षा लिखें और उसका चित्र दिखाते हुए विद्यार्थियों से बार-बार बुलवाएँ। इसी तरह छात्र, विज्ञान और श्रमिक के चित्र दिखाएँ। वर्णों की अलग-अलग पहचान करवाते हुए बार-बार बुलवाएँ।
अब इन वर्णों और शब्दों को पहचानिए और बोलिए। श्र,
श्र,
क्ष,
क्ष,
ज्ञ,
ज्ञ,
त्र,
त्र,
स,
स,
छ।
छ।
छात्र,
छात्र,
आश्रम,
आश्रम,
यज्ञ,
यज्ञ,
कक्षा।
कक्षा।
तीन। अब इन शब्दों को सुनिए और बोलिए।
कक्षा,
कक्षा,
शिक्षा,
शिक्षा,
आज्ञा,
आज्ञा,
ज्ञान,
ज्ञान,
पत्र,
पत्र,
मित्र,
मित्र,
छात्र,
छात्र,
पात्र,
पात्र,
क्षत्रिय,
क्षत्रिय,
श्रमिक,
श्रमिक,
नक्षत्र,
नक्षत्र,
त्रिकोण,
त्रिकोण,
श्रीमती, श्रीमान,
श्रीमती, श्रीमान,
विश्राम,
विश्राम,
विज्ञान,
विज्ञान,
चित्र,
चित्र,
श्रावण,
श्रावण,
क्षण,
क्षण,
क्षमा, विज्ञापन।
क्षमा, विज्ञापन।
चार। अब इन वर्णों को लिखने का अभ्यास कीजिए। क्ष, त्र, ज्ञ, श्र।
योग्यता विस्तार। शिक्षण बिंदु में दिए सभी वर्णों को श्याम पट्ट पर लिखें और विद्यार्थियों से बारी-बारी उनकी पहचान करवाएँ। ऐसा फ्लैश कार्ड बनाएँ जिस पर शब्द के शुरू, मध्य और अंत के वर्ण लिखे हों अथवा बोर्ड पर इस प्रकार लिखें। ज्ञा, क्ष, त्र जैसे शब्द विद्यार्थियों से बनवाएँ, उनसे बुलवाएँ और लिखने के लिए कहें।
मौखिक पाठ।
शिक्षण बिंदु। सूरज पूरब में निकल रहा है। मैं पत्र लिख रहा हूँ। तुम क्या कर रहे हो? पिताजी टहल रहे हैं।
मौखिक पाठ। एक, अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें सुनेंगे। सुबह के छह बजे हैं। सूरज पूरब में निकल रहा है।
मेधा पुस्तक पढ़ रही है। उसकी छोटी बहन सितार बजा रही है। पिताजी बाग में टहल रहे हैं। चाचा जी फूलों को पानी दे रहे हैं। इस समय तुम क्या कर रहे हो? मैं इस समय पत्र लिख रहा हूँ। दो। अब मैं कुछ वाक्य बोलूँगा और आप इन्हें दोहराएँगे। लड़के मैदान में कबड्डी खेल रहे हैं।
लड़के मैदान में कबड्डी खेल रहे हैं।
छोटी बच्ची सो रही है।
छोटी बच्ची सो रही है।
पिताजी नहा रहे हैं।
पिताजी नहा रहे हैं।
शैली, तुम क्या कर रही हो?
शैली, तुम क्या कर रही हो?
मैं कहानी पढ़ रही हूँ।
मैं कहानी पढ़ रही हूँ।
लड़के संगीत सीख रहे हैं।
लड़के संगीत सीख रहे हैं।
अभिषेक ढोलक बजा रहा है।
अभिषेक ढोलक बजा रहा है।
माँ अखबार पढ़ रही हैं।
माँ अखबार पढ़ रही हैं।